तो आप लोगों ने अपनी जुनियर क्लासे में अपने बारे में अपने सुना हुआ है लेकिन इस चेप्टर में हम इनको वाइडली डिसकस करेंगे आपने पढ़ा होगा आपने यही सुना है कि एसिड्स क्या होते हैं खटे होते हैं बैसिस क्या होते हैं ठीके उसके बाद में आपने सुना होगा कि एसिड्स क्या करते हैं ब्लू लिटमस पेपर को रैड कर देते हैं ठीके और बैसिस क्या करते हैं रैड लिटमस को ब्लू कर आजएडी क्या है यही इसके लिए लग लग स्ैंटीस ने अलग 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 तेञ जिसमें से सब्स कोमन यह चो हम लेते हैं होाँ आरानियस की त्योडी आरानियस? बोलता है या आर्नयस स्टेक करता है की क्या करते हैं इनके aqueous medium में H plus ions देते हैं it means acids are the substances those give H plus ions in their aqueous medium it means अगर हम acid को water में add करते हैं या acid में water mix करते हैं तो acids mostly H plus ion hydrogen ion देते हैं यानि remove करते हैं तो क्या according to RNAs theory according to RNAs theory RNAs theory acids give H plus ions that is the hydrogen ions और हम hydrogen ion को hydronium ion भी बोलते हैं both are the same thing H plus और H3O plus are the same thing acids give H plus और H3O plus ions in there in there aqueous aqueous मतला water water में जब इनको हम add करते हैं aqueous medium किस तरीके से हम बात करेंगे जैसे हम एक acid का example लेते हैं for example हमने HCl लिया जैसे ही हम HCl में water add करते हैं यानि हम इसका aqueous medium बनाते हैं हमें aqueous medium बनाते ही यह क्या करेगा H plus और Cl minus में break हो जाता है तो यह कौन सा hydrogen ion दे रहा है हमें hydrogen ion देता है इसी तरीके से हम दूसरे acid की बात करते हैं जैसे कि मैंने हमें यहां पर H2SO4 ले लिया sulfuric acid और जैसे ही मैं इसका aqueous medium बनाते हूं यहां पर भी aqueous aqueous लिख देती हूं aqueous का मतलब होता है water add होना ठीक है तो H2SO4 को हम water में mix करते हैं तो यह भी क्या करेगा एक तो हमें H plus ion देगा और एक हमें इस तरीके से H plus ion देना ही क्या बोला जाता है इनको acid कहा जाता है तो acids क्या करते हैं इनके aqueous medium में H plus ions remove करते हैं अब हम bases की बात करते हैं तो bases क्या करते हैं देखिए bases are the substances according to Arrhenius same according to Arrhenius bases give hydro oxide ion OH minus ions in their in their aqueous medium bases क्या करते हैं hydro oxide ion देते हैं OH minus ions देते हैं उनके aqueous medium में for example जैसे कि हम base की बात करें तो base ले लेते हैं NOH जैसे ही हम NOH में water add करते हैं ठीक है यहां तो क्या होगा यह एने प्लस प्लस ओएच माइनस में ब्रेक हो जाएगा इस तरीके से एने में क्या हो जाएगा sodium और OH माइनस में ब्रेक हो जाएगा तो यह क्या कर रहें अपने aqueous माइनस आयन में ब्रेक हो जाएगा और hydroxide आयन यह देते हैं इसी लिए इनको हम bases बोलते हैं तो acid और bases को RNAs theory के according इस तरीके से हम define कर सकते हैं acids are the substances those give H plus ions in their aqueous medium but bases are the bases give hydroxide ions in their aqueous medium ठीक है तो एक जनरल introduction था next हम बात करते हैं salt के बारे में थोड़ा सा तो salts क्या होते हैं और आपने जूनियर classes में पढ़ा है कि अब बाइदर reaction of neutralization कि इसके बीच में होती है इस acids और bases के बीच में होती है तो acid और base जब आपस में reaction करते हैं यह acid है और यह क्या है based तो acid हो basic जब आपस में reaction करते हैं तो क्या बनते है salt और water और यह salt है तो इस तरीके से इस chapter में हम नहीं हमें बहुत तरीके के salts उनके टाइक्स के बारे में भी discuss करेंगे उनके usage के बारे में भी discuss करेंगे और किस तरीके से यह हमारे डेली लाइफ के लिए इंपोटेंस रखते हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे, तो सौल्स, जब एसीड और एक बैस react करता है, तो हमीशा सौल्ट बनता है, वाटर बनता है उर इस रियक्षन को हम बोलते हैं, neutralization reaction यह हमने फर्स चेप्टर में भी discuss करा है neutralization reaction इसको बोला जाता है next हम बात करेंगे हमारे next video में thank you